juhi chawla की 5g technology की याचिका पर सुनवाई के दौरान juhi chawla की फिल्मों के गाने गुनगुनाने लगा एक शख्स। वीडियो हो रहा है वायरल।
बार बार पता नहीं कहाँ कहाँ से ज्वाइन किया हुआ है। मैं एक बार देखता हूँ।
के ढोल।
juhi chawla के दीवाने की हरकत पर भड़के हाईकोर्ट के जज, लिया स्ट्रिक्ट एक्शन। वेल, 5g technology के खिलाफ juhi chawla की याचिका पर 2 जून को delhi high court में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए सुनवाई हो रही थी कि अचानक एक शख्स बीच-बीच में juhi chawla की फिल्मों के गाने लगातार गुनगुना रहा था। इससे कोर्ट की सुनवाई में बाधा आने लगी। इसका वीडियो ट्विटर पर वायरल हो गया।
राणा, ये बार बार पता नहीं कहाँ कहाँ से ज्वाइन किया हुआ है।
मेरी लाडो
मैं एक बार देखता हूँ।
के ढोल आज नाच
उनको IT को बोलिए जरा एक्शन ले, आइडेंटिफाई करके just reported to the police.
Sir.
Please reported to the, please reported to the
की आएगी बारात के ढोल बजाऊं जी मेरी लाडो की।
Mister Rana, please identify and issue a contempt notice. Please place the name of the person.
In a, in a lighter vein, my lord, perhaps that individual has been overly aggrieved by 5G <laughs> radiation or maybe 4G radiation.
It's unfortunate.
Nonetheless.
I don't know why.
कार्रवाई बाधित होने की वजह से कोर्ट ने उस शख्स की आवाज़ बंद यानी कि म्यूट करने का आदेश दिया। बाद में कोर्ट ने आदेश दिया कि उस शख्स की पहचान की जाए और उसके खिलाफ कंटेम्प्ट नोटिस जारी किया जाए और आवश्यक कार्रवाई के लिए दिल्ली पुलिस को इसकी जानकारी देने के लिए भी कहा है। वेल, इस एपिसोड के बाद सोशल मीडिया पर यूजर्स ने भी मज़ेदार कमेंट्स किए। वही रिपोर्ट्स के मुताबिक juhi chawla के वकील दीपक खोसला ने कहा कि जूही का कोई भी सपोर्टर ऐसा नहीं करेगा। उन्होंने मजाक में कहा कि लगता है उस शख्स पर 4G radiation का असर हो गया। बता दें कि जूही ने इस याचिका में मांग की है कि 5G wireless network को देश में लागू किए जाने से पहले इससे जुड़ी तमाम रिसर्च पर बारीकी से गौर किया जाए। 2 जून को सुनवाई से पहले जूही ने एक वीडियो मैसेज भी सोशल मीडिया पर शेयर किया था। वेल, ऐसे इंपॉर्टेंट मुद्दे की सुनवाई के बीच ऐसे गाना गाकर रुकावटें पैदा करना सही है या गलत, आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए।
तो आज सुबह मैंने कुछ ट्वीट्स पढ़े। Thank you, कुछ लोगों ने मुझे हिम्मत दी, मुझे सराहा, मुझसे कहा कि मैं सही कुछ काम करने जा रही हूँ। एंड फिर कुछ मीम्स पढ़े। <laughs> <laughs> मजा आ गया भाई, क्रिएटिविटी की तो दाद देनी पड़ेगी। <laughs> मुझे हमेशा लगता है कैसे कितना जल्दी कैसे टेढ़ा मेढ़ा सोच लेते हैं लोग। वेल, चलिए, it was very interesting, very क्या कमाल था। सो, uh, हाँ, आप जानते हैं कि मैं किसके बारे में बात कर रही हूँ। 5G suit जो कि फाइल हुआ है delhi high court में। तो uh, हाँ, कुछ लोगों ने ये कहा कि आप अभी अभी जाग गई हैं और you know suit file कर दिया। तो उनसे मैं ये कहना चाहती हूँ कि मैं आज नहीं जागी हूँ, मैं पिछले दस साल से radiation, safe cellphone use, cellphone tower radiation, इनके बारे में मैं बातें करती रही हूँ और मैंने इनके बारे में जितना हो सके मैंने जानकारी फैलाई है। और क्यों किया? क्योंकि भाई हमारे फोन्स ना मैजिक पर तो नहीं चलते, वायर तो है नहीं, तो ये रेडियो वेव्स पर चलते हैं और ये रेडियो वेव्स बढ़ती ही जा रही हैं हमारे एनवायरनमेंट में। वन जी से टू जी, टू जी से थ्री जी, थ्री जी से फोर जी, फोर जी से अब 5G। अब four G to five G is a very big leap, very big leap. Radiation will increase exponentially. देखिए, you know it कि everything in moderation is fine, मगर जब जरूरत से ज्यादा हो जाए ना तो फिर उसका दुष्परिणाम पता चलता है। Then you feel the ill effects of it. And to put it simply, I'll, I'll give you some simple examples कि um, कोई फार्मास्यूटिकल ड्रग भी इंट्रोड्यूस होती है ना मार्केट में, तो उसे 10 से 15 साल तक उस पर रिसर्च की जाती है, उसके साइड इफेक्ट्स देखे जाते हैं, and then it finally gets approval to be released in the market. मगर ये रेडिएशन, ये जो 20-25 साल से हम पर फैलाई जा रही है, फैलती जा रही है, हमारे इर्द गिर्द है, इस पर किसी ने स्टडी किया या नहीं? बस ये कुछ सरल से ऐसे एग्जाम्पल मैंने दिए for you to understand. But चलिए, आपके हाथ में भी टेक्नोलॉजी है, मैं भी इसे यूज करती हूँ, आप भी थोड़ी सी रिसर्च करिए, है ना, और देखते हैं आपको क्या मिलता है इसके बारे में। Read about it a little more and I hope that you are convinced and you join me. ये केस अभी शुरू हुआ है, सो सेकेंड जून को हमारी पहली हियरिंग है। लिंक भेजूंगी, हो सके तो ज्वाइन कर लीजिए, सुन लीजिए, देख लीजिए। और अभी रास्ता लंबा है, so I hope you will join me. And <laughs> जो मीम्स बनाते हैं ना, उनको मैं thank you भी बोलना चाहूंगी, क्योंकि उनकी वजह से बहुत सारे लोगों ने और लोगों ने ये बात जान ली और ये बात बहुत लोगों तक पहुंच गई। सो, ठीक है, keep it coming, let's enjoy the ride, see you.